HDFC में आप अपने mobile से online ही saving और current account open कर सकते हैं आज हम बात करेंगे HDFC के regular saving account के बारे में किस तरह आपको ये online account open करना है, कितना आपको charges और fees देना पड़ता है, किस तरह के इस regular saving account में benefit मिलता है वीडियो के last में मैं कुछ pro tips भी share करूँगा इस saving account के बारे में जिससे कि आप इस saving account से और भी extra benefit ले पाएंगे यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं कि आप HDFC का ये regular saving account कैसे open कर सकते हैं इसका link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा, उस link पे click करने के बाद एक आपको basic सा form भरना होगा form भरने के बाद आपको BDQIC करने को आएगा, BDQIC आप जब complete करेंगे, सही सही complete कर देंगे तो इसके बाद आपका account open हो जाएगा, online ही, अपने mobile से ही online open कर सकते हैं यह जो HDFC का regular saving account है, यह minimum balance वाला saving account है, जिसमें कि आपको minimum balance हमेशा maintain करके रखना होगा अगर आप metro और urban area से belong करते हैं, तो आपको यहाँ पे 10,000 का minimum balance maintain करके रखना होगा और semi-urban से belong करते हैं, तो आपको यहाँ पे 5,000 का minimum balance maintain करके रखना होगा और rural area से belong करते हैं, तो यहाँ पे आपको 25,000 का minimum balance maintain करके रखना होगा अपने account में अगर आपका account metro और urban area वाला है यानि कि 10,000 रुपया minimum balance वाला आपका account है तो अगर आप minimum balance अपने account में maintain करके नहीं रखेंगे तो यहाँ पे आपको maintenance चार्ज देना पड़ता है अगर 75,000 और 10,000 से कम है तो यहाँ पे आपको 150 रुपीज का चार्ज देना होगा और 5,000 से 75,000 के बीच है आपके saving account में minimum balance तो यहाँ पे आपको 300 रुपया चार्ज देना होगा और 5,000 से 5,000 के बीच है minimum balance तो यहाँ पे आपको 450 रुपय का चार्ज देना होगा और 5,000 से कम है अगर आपका minimum balance तो यहाँ पे आपको 600 रुपय का चार्ज देना होगा उसी तरह से आपका semi-arban वाला account है यानि की minimum balance 5000 maintain करने वाला account है तो यहाँ पे अगर आप account maintain नहीं करते हैं तो 5000 से 2500 की बीच अगर आपका minimum balance रहता है आपके account में तो 150 रुपीज का charge देना होगा और 2500 से भी कम है आपके saving account में तो यहाँ पे आपको 300 रुपे का maintenance charge देना होगा और और वहीं पे आपका rural area वाला account है जिसमें की minimum balance 2500 रुपे maintain करना होता है तो अगर आप minimum balance 2500 रुपे नहीं maintain करते हैं तो 2500 रुपे से कम और 1000 रुपे के बीच में अगर आपका saving account में पैसा रहता है तो यहाँ पे आपको 270 रुपे का charge देना होगा और 1000 रुपे से भी कम है तो मेंसा maintain करके रखना होगा यानि कि उस पैसे को आप कभी use नहीं कर पाएंगे इसका एक rule है जिसको follow करके आप minimum balance को भी use कर सकते हैं तो आपका maintenance charge नहीं लगेगा example से समझें तो मालेज़े आपके account में minimum balance 5000 रुपे maintain करना होता है तो इस तरह से देखा जाये तो एक महिने में लगबग 30 दिन होता है तो एक दिन का minimum balance 5000 रुपे maintain करना होता है तो उसी को अगर आप 30 से गुड़ा कर देते हैं यानि कि 30 दिन से गुड़े कर देते हैं तो यहा आपको maintenance चार्ज नहीं देना होगा और आप चाहे तो ऐसा भी कर सकते हैं कि एक दिन के लिए डेर लाग रुपे अपने से अकाउंट में रख देते हैं इसके बाद वो पैसा यूज कर लेते हैं और आपके account में कोई भी पैसा नहीं है यानि कि zero balance है तो भी आपको एक सेविंग अकाउंट उपन करते हैं तो आपको इस तरह का कुछ एक welcome kit आपके घर पे deliver किया जाता है इसमें इस तरह का एक passbook और साथ में ही एक checkbook और ये millennia का debit card deliver किया जाता है फ्री में मतलब इसका कोई charge नहीं दिया जाता है यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि आपको ए चेक book एक साल में free दिया जाता है 25 पनों का लेकिन अगर आप एक साल के अंदर ही 25 पनों का ये checkbook खतम करके दूसरा order करते हैं तो यहाँ से आपको extra charge देना होता है 75 रुपय का और अगर आप senior citizen है और additional checkbook order करते हैं एक साल के अंदर ही तो सिर्फ आपको यहाँ पर 2 रुपय क चार्ज देना पड़ता है senior citizen के लिए ये काफी बढ़िया चूट मिलता है welcome kit के साथ ये debit card free में मिलता है लेकिन अगर आपका ये debit card खो जाता है चोरी हो जाता है या किसी region से आप debit card replacement कराना चाहते हैं दूसरा मंगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको 200 रुपय का debit card replacement charge देन सकते हैं HDFC के ATM को use करके अगर आप 5 बार से उपर निकालना चाहते हैं एक महिने में तो यहाँ पे आपको extra charge देना होगा और किसी other bank के ATM में इस debit card को use करना चाहते हैं तो यहाँ पे सिर्फ आपको 3 transaction free मिलता है यानि कि 3 बार आप इस debit card से किसी other bank के ATM में निकाल सकते हैं लेकि मुंबाई और कोलकाता अब बात करते हैं इस regular saving account के कुछ benefit और feature के बारे में इस HDFC के regular saving account में आपको net banking, phone banking और account balance चेक करने का free feature मिलता है यानि कि free में आप यह सब चीज़ें check कर सकते हैं और आप इस HDFC के regular saving account से utility bill पे करने के लिए auto pay enable कर सकते हैं इसका मतलब है कि आपका जित आपके bill आते हैं उसको payment करने के लिए आप auto debit enable कर सकते हैं जहां पे आपको याद रखने की जरूरत नहीं है कि कब आपका mobile का recharge करना है कब आपका credit card का bill भरना है यह सब चीज़ें automatic ही payment हो जाएगा आपके saving account से जिसने कि आप अपने किसी भी bill का late fees देने से बच सकते हैं और civil score भी बेतर कर सकते हैं regular payment करके यानि कि time to time payment करके अगला benefit है annual maintenance charge bebop यानि कि आप HDFC के इस regular saving account को open करने के बाद HDFC bank में first year में ही अगर आप demand account open कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको annual maintenance charge नहीं देना होगा next year का next benefit है कि अगर आप HDFC का smart by application का use करते हैं payment करने के लिए या swapping करने के ल मिलता है और इस HDFC के debit card पर भी आपको time to time काफी सारा offer देखने को मिलता है मेरा जहां तक experience है इस HDFC के regular saving account के बारे में तो जब भी Amazon पर या flip card पर sale का time आता है तो उस time आपको other bank के मुकाबले HDFC के debit card और credit card पे आपको online shopping करने पे काफी सारा छूट और discount देखने को मिलता है फिर नहीं लिया जाता है अगला benefit है super saver facility और safe deposit locker का super saver facility का मतलब है कि जब चाहें आप अपने net banking और phone banking से fixed deposit यानि की FD को create कर सकते हैं और जब चाहें तब FD को break भी कर सकते हैं आपको bank जाने की ज़रुरत नहीं है और safe deposit locker का मतलब है कि आपके घर में मालेजे कोई premium product है जिसको कि आप घर में नहीं रखना चाहते हैं चोरी होने का या कुछ होने का डर है तो आप HDFC का safe deposit locker use कर सकते हैं इस HDFC के regular saving account में आपको 3% से 3.5% का interest मिलता है अगर आप मिनमम 50 लाग या 50 लाग से कम अपने saving account में पैसा रखे हैं तो यहाँ पे आपको 3% का interest मिलेगा और 50 लाग से ज bonus tips यह है कि अगर आप HDFC का regular saving account open कराते हैं उपन कराने के बाद आप मंतरी ठीक ठाक transition करते हैं मिनमम balance सही से maintain करकर रखते हैं अपने account में और account में कुछ पैसे extra भी रखते हैं तो यहाँ पे आपको credit card की भी eligibility मिल जाती है अगर आपका civil score खराब है फिर भी यह मेरा first credit card है HDFC money back plus credit card है जो कि HDFC का regular saving account open कराने के बाद मिला था मेरा उस time civil score काफी खराब था लेकिन फिर भी मुझे यह HDFC का money back plus credit card मिल गया जिसका के limit 40,000 है इस HDFC के regular saving account के welcome kit में यह passbook, checkbook और debit card के अलावा भी काफी तरह के यहाँ पर परची मिलते हैं जो कि काफी important है अगर आपको welcome kit के unboxing का proper detail video देखना है तो link आपको description में मिल जाएगा और कैसे आपको regular saving account open करना है और कैसे video KYC करना है इसका भी link आपको video description में मिल जाएगा उमीद करते हैं यह video informative लगी होगी चाहे तो आप like कर सकते हैं चैनल को भी subscribe कर सकते हैं कर क्या सकते हैं कर ही लीजेगा मिलते हैं अगली video में बहुत बहुत धन्यवाद